subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। क्या आपका बच्चा रेत खाता है, मिट्टी खाता है, जिस कारण से उसके पेट में दर्द रहता है, उसका वजन कम हो रहा है, उसे बिल्कुल भूख नहीं लगती? तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे इस स्थिति में बच्चे को कौन सी दवा दी जानी चाहिए, कितनी मात्रा में दी जानी चाहिए, साथ ही इस दवा के साथ में सपोर्टिव मेडिसिन ग्रुप में क्या-क्या दी जाना चाहिए जिससे कि इस स्थिति से वो निजात पा सके। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें जिससे कि संपूर्ण जानकारी आपको मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ वीडियो को लाइक और share जरूर से करें। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। सबसे पहले अगर बात करें बच्चे मिट्टी क्यों खाते हैं, तो जैसा कि आप सभी को पता है मिट्टी में कई प्रकार के खनिज होते हैं जिसे हम मिनरल कहते हैं, जैसे कि calcium, मैग्नीशियम, आयरन और भी बहुत कुछ। तो जब बच्चे के शरीर में इन सभी आयरन्स की कमी हो जाती है, स्पेशली calcium की कमी हो जाती है, तो उस समय बच्चा मिट्टी खाता है। परंतु ये देखा गया है जब बच्चा मिट्टी खाता है तो हालांकि उसके शरीर में calcium पहुंच जाता है, लेकिन calcium के साथ में कई सारे बैक्टीरिया और जर्म्स पहुंचते हैं, जिससे कि उसके पेट में दर्द होना, उसे भूख नहीं लगना तथा लगातार वजन कम होते जाना, ये समस्या रहती है। तो इन सभी समस्याओं के निजात के लिए और मिट्टी खाना छुड़वाने के लिए जो डॉक्टर है एक मुख्य प्रकार की दवा देते हैं जिसका नाम है calcium syrup. जी हाँ दोस्तों, जो calcium syrup है वही इस समय दी जाती है और यह मुख्य रूप से मार्केट में calcium के साथ में विटामिन डी थ्री के कॉम्बिनेशन में आपको मिल जाती है और इसके अलावा कुछ कंपनीज calcium, मैग्नीशियम, आयरन तथा विटामिन डी थ्री का कॉम्बिनेशन भी निकालती है। इस दवा को जब भी आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाते हैं, अगर आप सामान्यतः calcium syrup के बारे में बोले तब भी आपको मिल जाएगी और इसके अलावा भी कुछ अन्य नाम से अवेलेबल है जिसे हम brand name कहते हैं। कुछ पॉपुलर brand name जैसे कि Calcimax syrup, ostocalcium syrup, Cipcal syrup और इसे हम suspension भी कहते हैं। इन नामों से आपको मिल जाती है और इनके अलावा भी किसी अन्य नाम से मिल सकती है, आप आसानी से खरीद सकते हैं। और यह जो सिरप है बच्चों के लिए बनाई जाती है तो ये अलग-अलग फ्लेवर में बनाई जाती है। जैसे Ostocalcium syrup है तो आपको बनाना, मैंगो अलग-अलग फ्लेवर में मिल जाती है, जिससे कि बच्चे को लेने में आसानी रहती है। और यह जो calcium है सिरप के अलावा आपको वो टेबलेट फॉर्म में मिलती है, जो कैंडी टाइप की टेबलेट, जो टॉफ़ी टाइप की टेबलेट वो भी होती है। आप इसे खरीद के भी बच्चे को दे सकते हैं, जैसे बच्चे शौक से खाता है और उससे बीमारी से, प्रॉब्लम से निजात मिल जाता है। अगर बात करें इसके पैकेजिंग की और प्राइस की, कितने रुपए मिल जाती है, जो 200 सौ एम एल की सिरप होती है calcium की, सामान्यतः साठ रुपये से लगाकर अस्सी रुपये की एम आर पी में आती है। ये आपको इतने रुपए मिल जाती है और हो सकता है पाँच दस रुपये अलग अलग ब्रांड से इसकी प्राइस का वेरिएशन भी हो। अब बात करते हैं इस सिरप को कितनी मात्रा में बच्चे को देनी चाहिए और साथ ही इस सिरप के साथ में क्या सपोर्टिव मेडिसिन दी जाती है।
यदि किसी बच्चे को यह सिरप हम मिट्टी छुड़वाने के लिए दे रहे हैं और उस बच्चे की उम्र दो साल से लगाकर पाँच साल की है तो उसे साढ़े तीन एम एल, तीन पॉइंट पाँच एम एल इसे लगाकर पाँच एम एल या सात पॉइंट पाँच एम एल भी दी जाती है। दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है। इसे हमेशा खाने के बाद लेना चाहिए और जब ये सिरप ले तो बच्चे को पानी ज़्यादा मात्रा में पिलाएं। इस सिरप का जो ड्यूरेशन होता है एक महीने से लगाकर दो महीने होता है और सामान्यतः जब बच्चे को पंद्रह दिन तक ये सिरप देते हैं तो धीरे धीरे वो मिट्टी खाना कम कर देता है। और इसके साथ अगर सपोर्टिव medicine की बात करें तो जैसे किसी बच्चे का पेट दर्द हो रहा है तो डाइसाइक्लोमिन suspension उसे देते हैं। एल्बेंडाजोल suspension जो कि पेट में जो कीड़े होते हैं उनको निकालने के लिए यह भी दिया जाता है। साथ ही नियोपेप्टिन ड्रॉप या सिरप है वो भूख लगने के लिए दी जाती है। और कई बार यदि बच्चा ज़्यादा कमज़ोर है उसे मल्टीविटामिन तथा आयरन सिरप भी दी जाती है, जिससे कि उसको प्रॉपर वापस बॉडी को ग्रो अप किया जा सके और जो मिट्टी खाने से जो बैक्टीरिया गए हैं उनसे कारण जो नुकसान हुआ है उनको भी रिकवर किया जा सके। इस तरह से सपोर्टिव medicine दी जाती है और यह जो डोज है दी जाती है। और यह दवा जो एक महीने का बच्चा है उससे लगाकर बूढ़े बुजुर्गों तक दी जा सकती है। मुख्यतः उस समय दी जाती है जब उनके शरीर में हड्डियों में कमजोरी हो, हड्डियों से जुड़ी हुई कोई समस्या हो, साथ ही मांसपेशियों में खिंचाव हो रहा हो, तो ऐसी स्थिति में ये दी जाती है और वो एज के अकॉर्डिंग और वेट के अकॉर्डिंग उस समय डोज दी जाती है। यहाँ पर मैंने डोज सिर्फ मिट्टी छुड़वाने के लिए ही बताई है। अब इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। यदि किसी बच्चे को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें बच्चे को नोजिया तथा वोमिटिंग, उल्टी या मतली होना, साथ ही कॉन्स्टिपेशन होना जो बिल्कुल ही आम समस्या है, पेट दर्द बच्चे का हो सकता है, इरिटेशन पेट में हो सकता है, ये कुछ समस्याएं साइड इफेक्ट के रूप में होती है। और कई बार हाथ पाँव में सूजन आना, चेहरे पर सूजन आना, ये समस्या भी देखी गई है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट तो तुरंत ही सिरप को देना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले जिससे कि फर्दर ट्रीटमेंट आपके बच्चे को दिया जा सके। तो दोस्तों ये सामान्य सी जानकारी calcium syrup के बारे में थी जो मैंने आपको बताई है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा डाउट्स आपके क्लियर हुए होंगे और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया जरूर से इसको Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से subscribe कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं जो आने वाले वीडियो के शेड्यूल नोटिफिकेशन आपको मिल सके, मैं सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सके। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.